नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sanawal EduTech यूट्यूब चैनल। दोस्तों बात करेंगे अजमेर यूनिवर्सिटी एग्जाम रिजल्ट 2024। अजमेर यूनिवर्सिटी ने दोस्तों बीए पार्ट फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर रिजल्ट जारी कर दिया गया है। रिजल्ट कैसे देखना होगा और कैसे रिजल्ट आप अपना चेक करें मोबाइल से, ये आपको इस वीडियो में जानकारी देखने के लिए मिलने वाली है। साथ साथ बात करेंगे यहाँ पे PPROM का मतलब क्या होता है, मार्कशीट में लिखा रहा है। BPROM का मतलब क्या होता है, FPROM का मतलब क्या होता है। FPROM वाले जो भी छात्र रहेंगे यहाँ पे, क्या वो सेकेंड सेमेस्टर दे पाएंगे, PPROM वाले दे पाएंगे, BPROM का मतलब क्या होता है। और बात करेंगे फैल, इस बार फैल होंगे या नहीं होंगे, ड्यू होंगे, एग्जाम नहीं होंगे, सारे डिटेल्स हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो पूरी तरीके से आपको हिंदी में समझाया जाएगा। सबसे पहले हम बात कर, करते हैं यहाँ पे रिजल्ट के बारे में कि रिजल्ट कैसे चेक करें। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, गूगल क्रोम ओपन करना होगा और टाइप करना होगा MDSU यानी कि महर्षि दयानंद सरस्वती यूनिवर्सिटी अजमेर। उसके बाद में जैसे आप नीचे जाएंगे ना तो आपको यहाँ पे MDSU Ajmer वाली जो वेबसाइट है वो देखने के लिए मिलने वाली है। तो डायरेक्टली आपको क्या करना होगा दोस्तों, MDSU Ajmer के वेबसाइट पे क्लिक करना होगा। और जैसे आपने यहाँ पे क्लिक किया उसके बाद में आपके सामने होगी नेक्स्ट स्टेप। इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। अब यूजी पार्ट फर्स्ट ईयर की हम बात कर लेते हैं। रिजल्ट यहाँ पे ये आपका पैनल रहेगा, यूजी पार्ट फर्स्ट ईयर जो भी सेमेस्टर के विद्यार्थी है पैनल है। और दोस्तों यहाँ पर भी दे रखा है, ये देख सकते हैं यहाँ पे जो सेमेस्टर का जो रिजल्ट है यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिलने वाला है। तो आपको क्या करना होगा, डायरेक्टली इस लिंक पर क्लिक करना होगा। ठीक है, इस लिंक पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे गाइस रिजल्ट भी आपके बीएससी के रिजल्ट भी यहाँ पे दिखा रहा है, बट यहाँ पे बीए का रिजल्ट नहीं दिखा रहा है। बीए का जो रिजल्ट वो आपको कहाँ पे देखने के लिए मिलेगा गाइस, यहाँ पे लॉगिन का जो ऑप्शन दे रखा है, आप अपनी आईडी लॉगिन करेंगे यहाँ से। ठीक है, यहाँ से आप आपको अपनी आईडी है वो लॉग लॉगिन करनी होगी, यूज़र नेम और पासवर्ड। यदि आपकी यूज़र नेम नाम नहीं है तो याद नहीं है तो आप फॉरगेट करेंगे, और पासवर्ड याद नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड करके आप अपना लॉगिन यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद में आपको बीए पार्ट फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, इस तरीके से तो आपको रिजल्ट देखना है। अब बात करते हैं मार्कशीट के पास, क्योंकि मेरे पास एक मार्कशीट आई है तो उसमें आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको पीपीओ का मतलब क्या होता है, FPROM का मतलब क्या होता है, ये डिटेल से हम बात करने वाले हैं। तो मार्कशीट के बारे में पहले जानते हैं उसके बारे में। तो गाइस ये है आपके सामने MDSU की वेबसाइट की जो मार्कशीट है वो है बीए पार्ट फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट है 2024 वाला जारी हो चुका है। प्रोविजनल मार्कशीट ऐसे आपको लिखाएगा। और ठीक है, ये यहाँ पे किस स्टूडेंट की मार्कशीट है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आगे।
ये आपकी है सब्जेक्ट, ठीक है, ये सब्जेक्ट नेम हो गया, ये सब्जेक्ट कोड है, इसे कोई मतलब नहीं है। ये आपके मार्क्स हैं, ठीक है, मैक्सिमम मार्क्स ये रहेंगे, ठीक है, और ऑब्जेक्टिव जो मार्क्स आप मार्क्स हैं आपकी ये वाले मार्क्स आए हैं। कोर्स क्रेडिट के अंक ये दिए जाएंगे, इरन क्रेडिट के अंक ये रहेंगे, लेटर ग्रेड ये रहेगा, ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट पॉइंट रहने वाला। ये आपके पॉइंट सिस्टम दिए गए। लेटर कोड है ना ये ये वाला, ये महत्वपूर्ण रहने वाला है। ऐप का मतलब सभी सब्जेक्ट में एफ आ रहा है यहाँ पे, तो क्या लिखा आ रहा है रिजल्ट में, FPROM में, यानी कि सारे के सारे सब्जेक्ट में क्या हो चुका है यहाँ पे, फेल हो चुका है। 400 मार्क्स मैक्सिमम मार्क्स से टोटल मार्क्स 98 आए हैं, टोटल क्रेडिट आपके 20 नंबर है, इरन क्रेडिट जीरो है, यानी कि ये अगले साल काम आएंगे, सेकेंड सेमेस्टर में काम आएंगे, ध्यान रखना। टोटल क्रेडिट पॉइंट है। अब यहाँ पे जो भी छात्र P FPROM लिखा रहा है, क्या वो सेकेंड सेमेस्टर दे पाएगा, नहीं दे पाएगा? जी हाँ, सेकेंड सेमेस्टर एग्जाम सभी छात्र देंगे, ध्यान रखिए सभी छात्र देंगे, चाहे वो PPROM का मतलब वो तो पास हो चुका है, यानी कि वो तो वो तो सेकंड सेमेस्टर दे देगा। BPROM back, यानी कि जो भी जिसके भी छात्र के बैक हैं वो भी सेकंड सेमेस्टर देगा, बट जो बैक वाले हैं ना वो आपको सेकंड सेमेस्टर में देने होंगे। FPROM का मतलब क्या होगा, फेल हो गया, पर बट वो क्या हो गया, प्रोमोटेड हो गया, यानी कि वो नेक्स्ट ईयर के अंदर प्रोमोटेड हो गया, तो यानी कि सेकंड सेमेस्टर दे सकता है और अच्छी तरीके से सेकंड सेकंड सेमेस्टर अच्छे तरीके से देना, नहीं तो आप फिर आगे भी फेल हो सकते हैं, ध्यान रखने। तो PPROM का मतलब होगा पास हो गए, BPROM का मतलब आपका बैक है, कोई ना कोई पेपर बैक है, और ऐप का मतलब होगा फेल हो गए, बट सेकंड सेमेस्टर सभी छात्र यहाँ पे देने वाले हैं। अब ये देख सकते हैं लेटर कोड का मतलब होता है कि 90 से आपको 100 तक मिले तो आपको ओ का ग्रेड दिया जाएगा, बट उसमें जीरो दिखा हुआ है, ठीक है, जीरो का मतलब फेल वाला, ये ग्रेड दिया गया है, ये ग्रेड पॉइंट है एफ, और ग्रेड जो पॉइंट है वो जीरो है, और लेटर है इसका एफ है। एबसेंट का मतलब ए बी होता है, ए प्लस आपको यदि मिला है तो आपके परसेंटेज मार्क्स जान सकते हैं इतना रहेगा, 70 से लेकर उन्यासी तक ए आपको लेटर ग्रेड मिलेगा और बी मिलेगा ग्रेड पॉइंट एट के अंदर, ठीक है। साठ से उनहत्तर होगा तो बी प्लस लेटर ग्रेड और ग्रेड पॉइंट मिलेगा आपको सेवन मिलेगा। इस तरीके से आपको ये परसेंटेज का अंदाज़ा लगाना लगाना है कि आपकी कितनी परसेंटेज यहाँ पे बन रही है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे लिखा है एस जी पी है, सी आई का मतलब क्या होता है, जी आई का मतलब क्या होता है, the number of credit in the course in a semester, the grade point scores by the student in course के लिए है, और क्रेडिट पॉइंट का मतलब होगा इरन क्रेडिट इंटू यानी मल्टीप्लाई ग्रेड पॉइंट, दोनों को क्या करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई करके ग्रेड पॉइंट बनाए गए हैं, ध्यान रख के, ठीक है। और इरन क्रेडिट परसेंटेज देख सकते हैं 100 वाले हैं, और रिजल्ट रिमार्क दे सकते हैं PPROM BPROM, ये आपका 50 से नीचे रहेगा FPROM का मतलब, और 50 से लेके 100 के मध्य आपको BPROM दिया जाएगा। और जिसकी 100 परसेंटाइल है यानी कि इन क्रेडिट परसेंटेज 100% है तो वो क्या हो चुका है पे पास हो चुका है। तो ये थी मार्कशीट के बारे में। अदरवाइज अभी भी किसी के प्रॉब्लम आ रही है, समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट से आप जरूर बताइए, क्योंकि बीए पार्ट फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट है एमडीएसयू ने जारी कर दिया गया है, वेबसाइट पर आ चुका, आप अपनी लॉगिन आईडी कर पासवर्ड लगा के देख सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।